हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कैसे हम जो हमें सिग्नल दे रखा होता है उस उसको कैसे स्केच करते हैं, उसकी वेवफॉर्म कैसे स्केच की जाती है। देखिए कैसे स्केच करते हैं। पहला सिग्नल है हमारा <clears throat> किसका, यूटी की फॉर्म का step signal है। तो step signal के लिए क्या प्रोसीजर है देखिए। देखिए कैसे ड्रॉ करते हैं। पहले देखना वो कुछ किस किस पॉइंट पे एग्जिट कर रहा है। तो किस किस पॉइंट पे है वो, T plus one, T plus one यानी टी प्लस वन को जीरो के इक्वल पुट करो, यहाँ से क्या आएगा टी की जगह माइनस वन, यानी माइनस वन पे एग्जिट करेगा। यू टी यानी टी इक्वल टू जीरो पर है और <clears throat> टी माइनस वन यानी वन पे, यानी इन तीन जगह पे क्या होगा, डिसकंटिन्यूटी आएगी वेवफॉर्म में। <clears throat> ये जो पॉइंट होते हैं डिसकंटिन्यूटी बताते हैं हमारे। अब देखिए नेक्स्ट, इतना पता लगा लिए। नेक्स्ट हमें क्या करना है, अगर स्टेप है तो, तो इसका केवल एम्पलीट्यूड देखना। पहले वाले का एम्पलीट्यूड कितना है वन, तो यहाँ पर कितना, कितने तक जाएंगे हम, वन तक, ठीक है, तो वन तक। तो ये बन गया यू टी प्लस वन। कहाँ तक जाना, जब तक पहले डिसकंटिन्यूटी मिल जाए। कहाँ पे है पहले डिसकंटिन्यूटी, जीरो पे आकर, ठीक है, जीरो पे आकर रुक जाना। अब देखिए जीरो पे आके क्या अ, अ, कितने का एम्पलीट्यूड हो गया, माइनस टू का। यहाँ पर है ये प्लस वन का, प्लस वन से माइनस टू जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम ये दो स्टेप नीचे जाना पड़ेगा, यानी माइनस दो करना। तो माइनस दो पे ही नहीं चले जाना, माइनस टू का मतलब है टू स्टेप डाउन, ठीक है, माइनस का मतलब टू स्टेप डाउन और प्लस का मतलब अप। तो दो स्टेप नीचे जाना है मुझे, एक स्टेप आया, ठीक है, सेकंड स्टेप आऊँगा तो यहाँ पर आ गया सेकंड स्टेप, ठीक है, तो माइनस वन, ठीक है। अब दो स्टेप हुआ, कभी यहाँ पे ये समझ के माइनस टू पे तक नहीं ले आना, मैं इसका मतलब क्या, टू स्टेप डाउन जहाँ पे वो ओरिजिनल पोजीशन पे था, यहाँ पे था वन पे, वन स्टेप नीचे आया, सेकंड स्टेप यहाँ पे आया, ठीक है। स्टेप में ऐसे ही होता है, स्टेप वाइज बढ़ता है ऊपर। कहाँ तक जाएगा, जब तक उसकी डिसकंटिन्यूटी मिल जाए। कहाँ पे मिलेगी डिसकंटिन्यूटी, वन पे, ठीक है। नेक्स्ट टू पे कितने का, प्लस टू का, यानी दो स्टेप ऊपर जाएगा, पहला स्टेप गया, ठीक है, सेकंड स्टेप ये गया, ठीक है। तो ये कहाँ तक चले जाएगा, यहाँ तक चले जाएगा। उसके बाद क्या होगा, वेव फॉर्म ऐसा आगे बढ़ती रहेगी, ठीक है। तो ये हो गई हमारी वेव फॉर्म, इस टाइप से ड्रॉ करते हैं। बस मैंने कहा इसका स्टेप का ध्यान रखना। Next question, U T plus one minus two U T minus one, वही पहले सबसे पहले क्या करना, डिसकंटिन्यूटी वाले पॉइंट लिखने, उनको लिख दोगे तो आसान रहेगी चीज़ें।
पहला किस पे, टी प्लस वन यानी माइनस वन पे, सेकंड कितना वन पे, टी माइनस वन यानी वन पे, और सेकंड टी माइनस टू मतलब टू पे, ठीक है। तो पहले का एम्पलीट्यूड कितना वन, तो वन पे गया, तो ये वन पे है, ठीक है। नेक्स्ट कहाँ तक जाएगा, जाता रहेगा, जाके कहाँ पे, कहाँ पे आके नेक्स्ट डिसकंटिन्यूटी वन पे, तो वन तक ऐसे ही जाएगा ये, वन पे आके चेंज होगा। वन पे कितना, दो step down, two step down यानी एक स्टेप ये चला, दूसरा स्टेप ये चला, ठीक है। तो ये हो गया माइनस टू, ठीक है, माइनस टू हो गया, दो स्टेप नीचे, फिर इस पे चलता रहेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट डिसकंटिन्यूटी किस पे, टू पे, तो टू पे जाओ, टू पे आके कितने का, टू टू स्टेप अप, तो पहला स्टेप चलो वन ये चले, सेकंड ये चले, ठीक है। देन वेवफॉर्म आगे बढ़ती रहेगी, ये बन गई वेवफॉर्म। इस टाइप से ड्रॉ करते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कहाँ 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 पे, जीरो पे, वन पे, थ्री पे और फाइव पे, तो इसके लिए बनाओ जीरो पे और कहाँ पे, वन पे, थ्री पे एंड फाइव पे। तो जीरो पे कितनी है, कितना एम्पलीट्यूड है, थ्री, ठीक है, जीरो पे एम्पलीट्यूड कितना, थ्री। नेक्स्ट उसके बाद क्या करना, नेक्स्ट डिसकंटिन्यूटी किस पे जाके, वन पे, तो वन तक ये ऐसे ही जाएगा, वन तक तो ये ऐसे ही आया। वन पे आने के बाद कितने का डाउन जा रहा है, माइनस है तो दो स्टेप क्या जाएगा, डाउन जाएगा, तो तीन से दो स्टेप जाने पे कहाँ पे आ जाएगा, वन पे आ जाएगा, ठीक है। तीन से दो स्टेप नीचे चलेगा तो वन पे आ जाएगा। नेक्स्ट वन के बाद डिसकंटिन्यूटी किस पे है, थ्री पे, तो थ्री तक ये एज इट इज जाएगा, जो भी चेंज होगा थ्री पे आएगा। थ्री पे क्या है, थ्री पे दो स्टेप अप जा रहा है, तो वन से दो स्टेप अप जाने के लिए कहाँ पे पहुंच जाएगा, थ्री पे, तो थ्री पे पहुंच गया, ठीक है। नेक्स्ट कहाँ तक जाएगा ये, फाइव तक, फाइव तक आया। फाइव पे आने के बाद क्या हो रहा, फाइव पे आने के बाद अगेन डिसकंटिन्यूटी है, कहाँ की, पांच स्टेप डाउन नीचे जाना है, तो <clears throat> तीन स्टेप तो यहाँ तक होंगे, ठीक है, तीन स्टेप तो यहाँ तक हुए, तीन ये हुए, दो फिर नीचे और जाना पड़ेगा अभी, दो स्टेप नीचे गए, ठीक है, तो ये दो स्टेप नीचे गए, माइनस टू यानी, और ये वेवफॉर्म क्या होगी, ऐसे बढ़ती चली आएगी, ठीक है। इस टाइप से ड्रॉ करते हैं, काफ़ी आसान है। <clears throat> नेक्स्ट अगर ramp signal आया है, ramp signal को क्या ड्रॉ करते हैं, ramp signal को देखिए, इसमें इसमें क्या चले, उसमें स्टेप देखते थे, इसमें क्या देखेंगे, स्लोप। देखो इधर ये टी। अब देखो यहाँ पे कहाँ कहाँ पे डिसकंटिन्यूटी, माइनस वन, इसमें भी एज इट ड्रॉ करना, देन जीरो और देन टू, ठीक है, इतना ड्रॉ कर लेंगे, डिसकंटिन्यूटी फाइंड कर लेंगे। नेक्स्ट इसका स्लोप कितना, यहाँ पे ये, ये इसका उसका रिप्रेजेंट करता था वो एम्पलीट्यूड, वो स्टेप उसका, ये यहाँ पे इसका क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये स्लोप। तो माइनस वन से लेकर, यानी माइनस वन से लेकर जीरो तक स्लोप कितना है, वन है, प्लस वन है। देखो इधर प्लस वन स्लोप के लिए क्या होता है, ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है। ये क्या है, प्लस वन स्लोप, ये क्या है, plus one slope, S L O P, ठीक है। वन पे जाने के बाद क्या हो रहा, वन पे स्लोप माइनस वन हो गया, माइनस वन हो गया, तो क्या करेंगे, प्लस वन था पहले, प्लस वन में, प्लस वन में, प्लस वन में अगर मैं माइनस वन ऐड करूं तो स्लोप कितना हो जाएगा, जीरो। जीरो स्लोप का मतलब क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन, ठीक है। जीरो स्लोप का मतलब कहाँ तक जाएगा, नेक्स्ट डिसकंटिन्यूटी तक, जो है टू पे आके, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो गया slope, one minus one equals to zero slope, ठीक है। नेक्स्ट अब जीरो का स्लोप हो चुका, जीरो जीरो पे यहाँ पे आके कितने करना, जीरो प्लस वन, टू पे आके देखिए यहाँ पे प्लस वन का, तो यहाँ पे यहाँ तक जीरो, तो जीरो में वन ऐड कर दो तो कितने का हो जाएगा, प्लस वन का स्लोप, ठीक है। तो यानी zero plus one equals to one का स्लोप। तो इस टाइप से ड्रॉ करते हैं, ठीक है। स्लोप को ऐड करते आना बस। नेक्स्ट इस टाइप से पहले डिसकंटिन्यूटी पॉइंट लिखो, कहाँ कहाँ पे है, टी प्लस टू यानी minus two, next minus one, next one और देन टू, ठीक है। डिसकंटिन्यूटी पॉइंट लिख लिए। पहले का स्लोप कितना, प्लस वन, तो माइनस माइनस टू से माइनस वन तक स्लोप कितना है, प्लस वन, ठीक है। तो ये कितना, plus one slope. Next one पे आके स्लोप क्या हो जा रहा है, वन में से माइनस वन हो जा रहा है, यानी उसमें इस वन पे आके स्लोप कितना हो जाएगा, ऐड कर देंगे उसमें, तो वन माइनस वन हो जाएगा जीरो स्लोप, ठीक है। माइनस वन पे आके स्लोप कितना हो जाएगा, जीरो, कहाँ तक जाएगा, नेक्स्ट डिसकंटिन्यूटी तक, ठीक है। जीरो स्लोप हो चुका था यहाँ पे। नेक्स्ट नेक्स्ट वन पे आके अगेन क्या हो रहा है, जीरो माइनस जीरो पे, तो नेक्स्ट डिसकंटिन्यूटी से लेके नेक्स्ट पॉइंट तक कितना हो रहा, यानी जीरो जीरो ये था, यहाँ पे कितना है ये माइनस वन, यानी माइनस वन स्लोप, माइनस का मतलब क्या होता है, नीचे, ठीक है, S L O P E.
तो माइनस वन स्लोप का मतलब डाउन, ठीक है। यहाँ पे आ गए माइनस टू पे, माइनस टू पे देखिए क्या हो रहा, माइनस टू पे यहाँ पे माइनस वन स्लोप है, next minus one, minus one था यहाँ तक स्लोप, ठीक है, यहाँ तक माइनस वन प्लस वन तो कितना हो जाएगा, minus one plus one zero slope, तो टू पे आके कितना हो गया जीरो स्लोप, तो ये जीरो स्लोप, ठीक है, यानी माइनस वन प्लस वन यानी जीरो स्लोप। तो ये इसकी स्केचिंग देखिए, ये क्या हो जाए, ये वाला सिग्नल हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से ड्रॉ करते हैं, ठीक है, जब भी कोई सिग्नल आ गया इस टाइप से, काफ़ी आसान है, इसी टाइप से स्केच कर देंगे, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, ओके थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।